या देवी सर्वभूतेषु मां चंद्रघंटा रूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। जय माता रानी दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल Radha Krishna Official में। उम्मीद करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखिएगा।
तो चलिए दोस्त।
दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि नवरात्रि के तीसरे दिन मां चंद्रघंटा की पूजा हमें कैसे करनी चाहिए, किन मंत्रों का हमें जाप करना चाहिए और माँ का प्रिय भोग क्या है और कौन से फूल हमें माँ को इस दिन अर्पित करना चाहिए और नवरात्रि के तीसरे दिन हमें किस रंग का वस्त्र पहन करके माँ की पूजा करनी है और नवरात्रि के तीसरे दिन दुर्गा सप्तशती का पाठ अगर आप कर रहे हैं तो उन्हें आज के दिन किस अध्याय का पाठ करना चाहिए। तो नवरात्रि के तीसरे दिन की संपूर्ण जानकारी आज के वीडियो में आप लोगों को मिलेगा। तो वीडियो के लास्ट तक आप लोग बने रहिएगा क्योंकि आप लोगों के लिए ये वीडियो बहुत ही उपयोगी रहेगा। तो अगर आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आता है तो चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और लाइक तो ज़रूर कर दीजिएगा क्योंकि आपके एक लाइक से मुझे बहुत ही मोटिवेट मिलता है। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो और जान लेते हैं सभी महत्वपूर्ण बातें। सबसे पहले बता दूं दोस्तों कि नवरात्रि के तीसरे दिन माँ दुर्गा के तीसरे स्वरूप माँ चंद्रघंटा की पूजा की जाती है। और बता दूं कि माँ दुर्गा का यह स्वरूप परम शांतिदायक और परम कल्याणकारी है। इनके मस्तक पर घंटे के आकार का अर्ध चंद्र है, इसीलिए इसी कारण से देवी का नाम चंद्रघंटा पड़ा है। माँ चंद्रघंटा की पूजा करने से भक्तों की सारी सांसारिक सुखों की प्राप्ति होती है और सभी प्रकार के सांसारिक कष्टों से मुक्ति मिलती है और माँ दुर्गा की कृपा से सहज ही परम पद की प्राप्ति हो जाती है। इसीलिए नवरात्रि के तीसरे दिन माँ चंद्रघंटा की पूजा जरूर करनी चाहिए। अब चलिए नवरात्रि के तीसरे दिन की पूजा विधि के बारे में जान लेते हैं। तो देखिए, नवरात्रि में जो पूजा विधि होती है ना, वो लगभग एक ही होती है। जैसे कि चौकी के पास में बैठ करके माँ दुर्गा की आराधना करनी होती है। अगर आप अलग से चौकी लगा करके पूजा करती हैं या मंदिर में भी पूजा कर रही हैं, माता रानी को मंदिर में ही स्थापित करके, तो वहाँ भी अब जहाँ पर भी माता रानी का स्थापना की है उसी स्थान पर बैठ करके हमें पूजा आराधना करनी चाहिए। तो सबसे पहले बता दूं कि नवरात्रि के दौरान हमें तो सबसे पहले सुबह में जल्दी उठना चाहिए। ब्रह्म मुहूर्त में उठ जाते हैं तब तो ये बहुत ही अच्छा है, लेकिन अगर आप ब्रह्म मुहूर्त में नहीं उठ पाते हैं फिर भी कोशिश करें कि हमें सूर्योदय से पहले उठ जाना है और उठ करके आप साफ सफाई कर लीजिए, सिर्फ मंदिर छोड़ के, क्योंकि मंदिर हमें स्नान करने के बाद साफ सफाई करनी रहती है। उसके बाद आप लोग न स्नान कर लीजिए। स्नान करने के बाद आप लोग साफ स्वच्छ वस्त्र धारण। तो बता दूं कि नवरात्रि के तीसरे दिन हमें भूरे रंग का वस्त्र धारण करना चाहिए। आप चाहे तो सुनहरे रंग का भी पहन सकते हैं, या कितने लोग चमकीला सफ़ेद कलर का पहनते हैं। अगर आप चाहे तो मतलब जो भी माँ का प्रिय रंग पहन करके अगर आप पूजा करना चाहते हैं तो पूजा कर ले, लेकिन अगर आपके पास में ये कलर नहीं है तो लाल पीला पहन करके पूजा कर सकते हैं। बस हमें नवरात्रि के दौरान ध्यान रखना है कि काला और नीले रंग का कपड़ा हमें नहीं पहनना है। ये दो कलर की कपड़ा पहनने से नवरात्रि के दौरान हमें बचना चाहिए। उसके बाद आप क्या करें कि सूर्य भगवान को सबसे पहले जल दे दें। उसके बाद आप जहाँ पर भी माँ की चौकी लगा करके अगर आप पूजा कर रहे हैं तो वहाँ पे, या मंदिर में पूजा कर रहे हैं तो वहाँ पे, तो माँ के पास में आप लोग शुद्ध आसन डाल करके वहाँ आपको बैठ जाना है। उसके बाद जल लेकर के माता के ऊपर छिड़क ले, अपने ऊपर छिड़क ले। इसके बाद माता के सामने हमने हमें घी का या तिल के तेल का दीपक जलाना है। एक बात और बता दूं कि आसन पर बैठने से पहले ही पूजा की जितनी सामग्री है, फल फ्रूट धूप दीप जो भी हम लेकर के बैठते हैं पूजा करने के लिए, तो वो सारा सामग्री हमें आसन पर बैठने से पहले ही हमें रख लेना है, दीपक जलाने से पहले। क्योंकि अगर आप दीपक जला लेते हैं, आसन पर बैठ जाते हैं, और फिर आप उठ उठ के जाके सारा सामग्री अगर लेकर के आते हैं तो ऐसे में पूजा खंडित मानी जाती है। और बता दूं कि दीपक जलाने के बाद सबसे पहले गणपति जी की पूजा हमें करनी चाहिए। धूप दीप अक्षत फूल इन सभी से गणेश जी की पूजा कर ले। उसके बाद कलश पर भी जल का छींटा दे दे, फूल चढ़ा दे कलश पे, लेकिन ध्यान रखें कि कलश ना हिले। तो बिना कलश छुए हमें कलश की पूजा करनी है, क्योंकि कलश को हमें एक ही बार दसवीं के दिन, नौवीं के दिन जब कन्या खिला लेते हैं तो उसके बाद हम कलश हिलाते हैं, बीच में कलश को हम नहीं छूते हैं। उसके बाद हमें माँ भगवती दुर्गा की आराधना करनी है। तो आज नवरात्रि के तीसरे दिन है, तो आज माँ चंद्रघंटा की पूजा करनी है, ध्यान करना है। तो माँ का जो स्वरूप है, जिनका हमें पूजा करते समय ध्यान करना है, तो देखिएगा माँ का जो स्वरूप है वो मैं बता दे रही हूँ। चंद्रघंटा माता के मस्तक पर अर्ध चंद्रमा विराजमान है, इसीलिए इनका नाम चंद्रघंटा पड़ा है। इनकी शरीर का रंग जो है वो स्वर्ण के समान चमकीला और वाहन सिंह है। चंद्रघंटा माँ के दस हाथ माने गए हैं और दसों हाथ माता को अस्त्रों से सुसज्जित है। तो पहले हाथ में कमल, दूसरे में धनुष, बाण, खंडंग, कमंडल, त्रिशूल, तलवार और गादा, इन्हीं सभी अस्त्रों से माँ के दसों हाथ सुसज्जित है। और माता के गले में श्वेत रंग की फूल का माला और इनके शीश पर रत्न जड़ित मुकुट विराजमान है। और माँ चंद्रघंटा के पूजा करने से परम कल्याण की प्राप्ति होती है, परम शांति की प्राप्ति होती है। ऐसा माना जाता है कि इनकी वंदना करने से मन को परम सुख ध्वनि सुनाई देती है। तो आपके अब आप क्या कीजिएगा कि जब पूजा के आसन पे बैठ जाइएगा, उसके बाद आप अपने दाहिने हाथ में अक्षत और फूल लेकर के इसी स्वरूप का हमें ध्यान करनी है। चंद्रघंटा माँ की जो मंत्र है वो है या देवी सर्वभूतेषु माँ चंद्रघंटा रूपी न संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। इन्हीं मंत्रों के द्वारा आपको माँ चंद्रघंटा का ध्यान करना है। इसके बाद जो आप अपने हाथ में अक्षत और फूल लिए हैं वो माँ चंद्रघंटा के चरणों में अर्पित कर दें। इसके बाद आप माँ चंद्रघंटा की पूजा आराधना करेंगे। जो भी धूप, दीप, फूल, अक्षत जो भी अर्पित करना है आप अर्पित कर ले। और माँ को तीसरे दिन दूध या दूध से बनी मिठाई का भोग लगाया जाता है। आप चाहे तो मखाने का खीर बना करके भी माँ को भोग लगा सकते हैं।
और माँ
और के भोग में आप लोग लौंग इलायची जरूर डालिएगा, क्योंकि माता रानी का भोग जो है वो लौंग इलायची के बिना अधूरा रहता है। इसलिए माता रानी के भोग में लौंग इलायची जरूर डालिएगा। और एक बात और बता दूं कि माता रानी को अब रोज आप पूजा कर रहे हैं तो क्या कीजिएगा कि कुछ ना कुछ दक्षिणा माता रानी को जरूर चढ़ाइएगा, क्योंकि जो भी हमारे पूजा में कमी होती है उसके पूर्ति के लिए दो, चार, छः, दस, इक्कीस मतलब जितना भी आपको संभव हो उतना दक्षिणा माँ के चरणों में रोज जरूर चढ़ाइएगा। और बता दूं कि माँ चंद्रघंटा की प्रिय फूल जो है वो कमल है। अगर आपको मिल जाता है तो माता रानी को जरूर चढ़ाएं, नहीं मिल रहा है, अगर ओढ़ौल का फूल मिल रहा है तो वो भी माँ को बहुत ही प्रिय है, तो ओढ़ौल का फूल तो आप चाहे तो रोज़ भी चढ़ा सकते हैं। नहीं तो बाकी अगर ये दोनों फूल नहीं मिल रहा है फिर आप लाल पीला कोई भी फूल मिल रहा है तो वही माता रानी को चढ़ा दीजिएगा। जब आप पूजा कर लेते हैं उसके बाद आप जो भी मंत्र का जाप करते हैं वो कर ले, लेकिन सबसे पहले देवी चंद्रघंटा की मंत्रों का जाप कर ले, कम से कम नौ बार, ग्यारह बार या इक्कीस बार। उसके बाद ही उसके बाद आप लोग कपूर से आरती कर लीजिएगा। जब जब आप पूजा कर लेते हैं, आरती कर लेते हैं, उसके बाद आप अपने हाथ में थोड़ा सा जल लेकर के अपने आसन के नीचे डाल दीजिएगा और उसे दो उंगलियों से उठा करके आप अपने मस्तक पे और दोनों आँख पे आपको लगाना है। तो अगर आप ऐसा करते हैं तब तो आपकी पूजा की संपूर्ण फल प्राप्ति होती है, लेकिन अगर आप ऐसा नहीं करते हैं, जल नहीं डालते हैं, बिना जल डाले ही उठ जाते हैं, तो आपके जो भी पूजा पाठ जो भी किए हैं उसका फल आपको प्राप्त नहीं होता है। ऐसा माना जाता है कि हम आसन के नीचे जल डाल करके उठते हैं तो इंद्रदेव हमारे पूजा नहीं लेते हैं, लेकिन वही नहीं डाल के उठते हैं तो इंद्रदेव हमारे सारे पूजा की जो फल होती है वो सब इंद्रदेव ले लेते हैं। तो इसीलिए ये कार्य हमें प्रतिदिन जरूर करना चाहिए। और बता दूं कि जो भी भक्त नवरात्रि में दुर्गा सप्तशती का पाठ कर रहे हैं तो वो नवरात्रि के तीसरे दिन दुर्गा सप्तशती के चौथे अध्याय का पाठ करेंगे। तो सारी बातें क्लियर हो गई नवरात्रि के तीसरे दिन देवी चंद्रघंटा के पूजा से संबंधित। तो उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों के लिए वीडियो बहुत ही उपयोगी होगा। तो कैसा लगा ये वीडियो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मेरे वीडियो का नया नोटिफिकेशन आप सभी के पास में सबसे पहले पहुंचे। और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आपके एक लाइक से मुझे बहुत ही मोटिवेट मिलता है। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, ताकि हर कोई नवरात्रि के तीसरे दिन की पूजा विधि, पूजा से संबंधित संपूर्ण जानकारी प्राप्त कर सके। तो चलिए दोस्तों, मिलती हूँ अगले वीडियो में किसी नए वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार।